अच्छा जब आप पुरान को देखेंगे बच्चों तो देखें इना सूरा शुरू हो रहा है और कुछ पारे सूरों से शुरू होते हैं और कुछ पारे सूरों से शुरू होते हैं और कुछ पारे सूरों से शुरू नहीं होते हैं बच्चों कोई भी आयत से शुरू होते है इस सूरत में कितनी आयते हैं और फिर नीचे लिखा रहा था इस सूरत में कितने रुकू है मतलब एक सूरत आयतों रुकू में डिवाइड होती है समझना है बात को अब आयत है कैसे मालू होगा बच्चो देखो तबारकल लजी बियदीहिल मुल्कू यह है पहली आयत तो आयत खतम होती कैसे मालू होता देखे नमबर लिखा हुआ है एक गोल है राउंड और उसमें वन नमबर है दूसरी आयत खतम होती क्या लिखा हुआ है टू है अरबिक में लिखा हुआ है तो आपको पता चलाएंगा आयक खतम कैसे हो राउंड आ जाएंगा कुछ पुराने खुरान जो होते बच्चों उस कॉपी में अंदर नंबर में होता है खाली एक राउंड डाला हुआ ठीक तो यह खुरान जब हमको खुरान पढ़ना रोख देना है समझा आप खुरान पढ किसी आयत पर आपने स्टॉप करना चाहिए तो देखें यह सोरा नंबर सोर्य के अंदर कितने रुपु है कितनी आयते लिखी रोकु क्या होता है आप को पेज देखिए इस पेच पर लिखा वा आयन देखा के आइन क्या ने पायड के निच़आ ये लिखावा है आयन आयन में डिवाइड किया गया को भी पारा शुरू होता है तो उसकी पहली या तो सूरा शुरू होता है तो सूरे के नाम से शुरू होता है या फिर अगर कोई आयत है तो आयत से शुरू होता है जब कोई सूरा शुरू होता है बच्चों तो सूरे का नाम होता है उसमें कितने गोल होता है उसमें नंबर लिखा होता है यह आयत है तो यह था पारे हमने देखा सूर्थों के बारे में और रुपू और आयतों के बारे में हमने आज देखा खुरान के तालुक से क्या आपने खुरान के तालुक से अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आये हैं तो इसे शेयर करें और सवाब की हख़दार बने रोजाना हमारे वीडियो को पाने करें हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमसे दीगा सोचल मेडिया पर जोने करें वीडियो में दिये गए आइडिस को साइच करें जिजा कर ला